हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का studywithgyan Prakash में। तो देखिए फ्रेंड्स, आपको याद होगा कि यूपी ट्रिपल एस सी के द्वारा लगभग डेढ़ साल पहले ओटीआर यानी कि वन टाइम रजिस्ट्रेशन नाम की एक प्रणाली को स्टार्ट किया गया था। इसका लिंक अभी भी यूपी ट्रिपल एस सी की वेबसाइट पर है। अगर आप चाहें तो इसमें अपना सारा डेटा एक बार फीड कर सकते हैं। उसके बाद जो भी परीक्षाएँ यूपी ट्रिपल एस सी लेगा उसमें एक ओटीपी के माध्यम से आप अपने फॉर्म को फिल कर पाएंगे, यानी कि फिर आपको समय नहीं लगेगा, सारा डेटा आपका पहले से वहाँ पर दर्ज रहेगा और सिर्फ ज़रा सा वेरिफिकेशन करते ही आपका जो फॉर्म है वो फिल हो जाएगा। तो अगर उसमें कोई संशोधन करना है, जैसे कि बाद में हो सकता है किसी लोगों के मैरिटल स्टेटस में कोई बदलाव हो या फिर कुछ छोटे-मोटे जो बदलाव हैं अगर उसको करना है तो उसको भी आप कर पाएंगे। यूपी ट्रिपल एस सी ने ये जो फॉर्म था काफ़ी पहले उपलब्ध कराया था, हालांकि बहुत सारे लोगों ने अभी तक ये प्रक्रिया को फॉलो नहीं किया है, पूरा नहीं किया है। इसी से मिलती-जुलती एक प्रक्रिया है जो कि यूपीएससी ने भी अपनाई है। तो यूपीएससी में भी एक ही बार में पंजीकरण कराना काफ़ी, मतलब कि ये जो ओटीआर सिस्टम है ये यूपीएससी में भी लाया गया है। तो अब संघ लोक सेवा आयोग के द्वारा जो परीक्षाएं आयोजित होंगी, अगर अभ्यर्थी उसमें पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो उन्हें वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना होगा और इसके बाद फिर आप जो है अपने फॉर्म को फिलअप कर पाएंगे। तो ये प्रक्रिया यहाँ पर, अ, शुरू हो चुकी है। जो लोग यूपीएससी की परीक्षाओं में शामिल होना चाहते हैं उनको यूपीएससी की वेबसाइट पर जाकर अपना जो ओटीआर का सिस्टम है, यानी कि ओटीआर का जो फॉर्म है, रजिस्ट्रेशन है, उसको डन कर लेना चाहिए। ये उनके लिए काफ़ी ज़रूरी है और इससे उनको कई सारी सहूलियत भी मिलेगी। जैसे कि यूपी ट्रिपल एस सी में ओटीआर लाया गया, लेकिन जो लोग ओटीआर में रजिस्टर्ड नहीं हुए वो लोग भी फॉर्म भर सकते हैं, लेकिन यूपीएससी ऐसा नहीं करता है। यूपीएससी में जो सिस्टम लागू होता है उसको बिल्कुल लागू ही किया जाता है। तो यूपीएससी के जो एस्पिरेंट हैं वो लोग ओटीआर को कंप्लीट ज़रूर कर लें। आगे बढ़ते फ्रेंड्स, चलते हैं अगली खबर पे। तो जो देखिए यहाँ पर अगली खबर है, डीआरडीओ के द्वारा एक वैकेंसी आई हुई है और इसको कहेंगे सेप्टम। इसके अंतर्गत आप टेक्निकल असिस्टेंट जो ग्रेड बी है और टेक्निकल टेक्नीशियन ग्रेड ए के लिए आवेदन लिए जा रहे हैं और इसके लिए 3 सितंबर से लेकर 23 सितंबर तक ऑनलाइन आवेदन लिए जाएंगे। तो जो जानकारी है उसके मुताबिक मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर देखिए, सबसे पहले तो आप ये समझिए कि जो आपकी एज लिमिट है वो कितनी होनी चाहिए, तो 18 से लेकर 28 साल के बीच में आपकी एज लिमिट होनी चाहिए, ठीक है। और यहाँ पर यह भी दिया गया है कि एसेंशियल क्वालिफिकेशन रिक्रूटमेंट, तो जो लोग पास आउट हैं सिर्फ वही लोग आवेदन करें। और इसमें कौन-कौन से लोग आवेदन कर सकते हैं, तो बैचलर डिग्री इन साइंस, यानी कि अगर आप बीएससी हैं या डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग हैं या टेक्नोलॉजी या कंप्यूटर साइंस से, तो वही लोग इसमें आवेदन कर पाएंगे। विस्तृत जानकारी के लिए आप नोटिफिकेशन देख सकते हैं जो कि आपके Telegram channel studywithgyan Prakash पर सेंड कर दिया गया है।
और देखिए यहाँ पर यूपीपीएससी की ओर से एक नोटिस है। अभी हाल ही में जो एपीओ की परीक्षा हुई थी, सहायक अभियोजन अधिकारी थी, तो उसके लिए जो चारों विषय यानी कि जो चारों सेट हैं ए बी सी डी, उसकी आंसर की ऑफिशियल वेबसाइट पर अपलोड कर दी गई है। तो इस वेबसाइट पर जाकर आप अपनी आंसर की को देख सकते हैं जो कि ऑफिशियल है। अगर किसी भी प्रश्न के उत्तर में आपको लगता है कि ऑफिशियली उसको गलत दिया गया है तो उस पर आप अपने ऑब्जेक्शन भी दे सकते हैं और इसके लिए 30 अगस्त तक आप जो है अपने ऑब्जेक्शन जो है दर्ज करवा सकते हैं और आपके जो ऑब्जेक्शन है वो हर हालत में 31 अगस्त तक आयोग को प्राप्त हो जाना चाहिए। और इसके लिए जो ऑब्जेक्शन देंगे आप तो उसका प्रारूप यहाँ पर दिया गया है। अधिक जानकारी आपको वेबसाइट पर जाकर मिल जाएगी। और यहाँ पर देखिए उत्तर प्रदेश में टीजीटी और पीजीटी परीक्षा की तैयारी के लिए अब एग्ज़ाम सेंटर्स मांगे जा रहे हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जिला विद्यालय निरीक्षक अयोध्या, आजमगढ़, बदायूं, बलिया, बरेली, इटावा, हाथरस, जौनपुर, झांसी, लखनऊ, लखीमपुर खीरी और सीतापुर से एग्ज़ाम सेंटर्स के बारे में बात की जा रही है। यूपी में टीजीटी और पीजीटी की परीक्षाएँ आयोजित होनी है। अभी इसकी ऑफिशियल डेट डिक्लेयर नहीं की गई है, लेकिन विभिन्न जो ज़िले हैं उनसे परीक्षा केंद्रों के बारे में जानकारी मांगी जा रही है। तो इससे यह प्रतीत होता है कि आने वाले समय में शीघ्र ही प्रतियोगी परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। परीक्षा का आयोजन कब तक होगा तो इसका आयोजन नवंबर या दिसंबर में संभव है, क्योंकि कम से कम साठ दिन पहले ही आपको सूचित किया जाएगा। तो अक्टूबर में अब ये परीक्षा जो है नहीं होगी, परीक्षा नवंबर में होगी, वही पंद्रह नवंबर के बाद फिर कभी भी ये परीक्षा हो सकती है, यानी कि पंद्रह नवंबर को आप एक डेट मानकर चल सकते हैं। उसके पहले आपको अपनी तैयारी कंप्लीट कर लेनी है। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, अगली खबर देखिए यहाँ पर क्या है कि बार बार परिणाम संशोधित होने से उठा अभ्यर्थियों का भरोसा। आपने देखा होगा कि यूपीपीएससी के द्वारा जो भी परीक्षाएँ करवाई जाती हैं उसका जो रिजल्ट डिक्लेयर होता है उसमें कई बार ऐसा होता है कि जो सफल अभ्यर्थी होते हैं वो अंततः बाहर हो जाते हैं, बहुत सारे असफल अभ्यर्थी फिर से इन हो जाते हैं, यानी कि जो प्रक्रिया है वो काफ़ी लंबे समय से चल रही है। अभी हाल ही में स्टाफ भर्ती नर्स में भी ये देखने को मिला है। पीसीएस 2021 की मुख्य परीक्षा से पहले बाहर हुए थे सात चार सौ उन्यासी अभ्यर्थी और भी तमाम परीक्षाएँ हैं। तो ये जो प्रक्रिया होती है इससे निश्चित रूप से जो मेधावी छात्र होते हैं, जो सेलेक्ट हो चुके होते हैं, उनको काफ़ी झटका लगता है। तो आयोग को अपनी इन गलतियों से बचना चाहिए और बार बार कहते हैं ना, किसी की भावनाओं से खिलवाड़ न हो तो ज़्यादा बेहतर है। इसी क्रम में आगे बढ़ते हैं। अगली खबर है कि डीएलएड की दूसरी काउंसलिंग भी शीघ्र ही होने वाली है। इसके लिए जब काउंसलिंग स्टार्ट होगी तो शीघ्र ही आपको सूचना इसकी न्यूज़पेपर के माध्यम से दी जाएगी। इस चैनल पर भी आपको जानकारी उपलब्ध करवाई जाएगी। और देखिए यहाँ पर एक काफ़ी बड़ा गैंग पकड़ा गया है और यह नकल माफिया रैकेट है जो कि परीक्षाओं में धांधली के लिए हाईटेक तरीका जो है अपनाता था। नाम आप यहाँ पर देख सकते हैं और ये लोग अपने अपने विद्यालय के मैनेजर हैं। आप समझ सकते हैं कि नकल जो है वो लोगों के खून में कितने गहरे जाकर धंस चुका है।
और भ्रष्टाचार को ख़त्म करना कितना मुश्किल काम है, क्योंकि पैसे की लालच में ये लोग सिर्फ और सिर्फ अपना ही भला सोचते हैं। तो खैर, इसमें से आप देख रहे हैं कि कुल आठ लोगों को गिरफ्तार किया गया है और नकल कराने के लिए काफ़ी हाईटेक तकनीकी का प्रयोग किया जाता था, बिना सिम का मोबाइल यूज़ किया जाता था। ये तस्वीर आप देख सकते हैं जय बाबू तिवारी की है। यही वो शख्स है जिसने पूरे यूपी में कई सारे कॉलेज ऐसे हैं जिसके ज़रिए एक रैकेट बनाया था नकल कराने का और काफ़ी लंबी चौड़ी डील होती थी। तो ये खबरें भी आज के अखबारों में प्रकाशित हुई हैं, आप जाकर पढ़ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यही कहना चाहूँगा कि ऐसे जो नकल माफिया होते हैं इनको कठिन से कठिनतम दंड मिलना चाहिए, ताकि जो वास्तविक अभ्यर्थी हैं, जो परिश्रम करते हैं, जो आवेदन करते हैं और परीक्षा के लिए काफ़ी गंभीर रहते हैं, उनको न्याय मिल सके। तो फ्रेंड्स, आज के इस सेशन में बस इतना ही। सेशन को साथ रखने का मैंने पूरा प्रयास किया है और अगर सेशन आपको अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much.